सर, जो सरकार right to health bill लेके आ रही है, उसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
Health is a subject जिसके अंदर की राजस्थान स्टेट, हर स्टेट का सब्जेक्ट होता है। Health प्रोवाइड करना गवर्नमेंट की जिम्मेवारी है। ये मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा, ये bill ला के सरकार ये जो एक्टिविटी है जो कि उनको करना चाहिए, वो एक प्राइवेट सेक्टर के डॉक्टर्स के ऊपर क्यों लाना चाह रही है, ये हमारे समझ से बाहर की चीज़ है। तो health is to be provided by the government of Rajasthan, not by the private sector. Private sector हम सत्तर परसेंट वैसे ही दे रहे हैं, सत्तर परसेंट health फैसिलिटी हम ऑलरेडी दे रहे हैं, उसके बावजूद ये अननेसेसरीली हमारे ऊपर थोपा जा रहा है।
आपको क्या लग रहा है कि ये जो चुनाव आ रहे हैं इसको देखते हुए सरकार ये bill लेके आ रही है या फिर क्या इसके मायने हैं?
इस bill से किसी का भला नहीं होना जाना जा रहा है। इससे न तो चिकित्सक वर्ग का भला होगा, न किसी जनता का भला होगा। इससे द क्वालिटी ऑफ सर्विस जो भी है मेडिकल की, वो नीचे से नीचे जा चली जाएगी। ऑलरेडी जो चिरंजीवी वगैरह जितनी भी योजनाएं हैं उसके अंदर जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा लो लेवल पे चली गई है, जिसके कारण से पेशेंट को उन योजनाओं का फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है।
तो चिरंजीवी योजना को देखते हैं तो हर प्राइवेट हॉस्पिटल उसमें दे नहीं रहा अपनी फैसिलिटी चिरंजीवी में भी।
उसका कारण है कि उसके रेट इतने कम हैं। जैसे अगर हम छोटा सा एग्जांपल दें, अगर वो कोई सोनोग्राफी कराना चाह रहा है तो उसके दो सौ ढाई सौ रुपये दे रहे हैं, एक्सरे कराना चाह रहा है तो उसके साठ सत्तर रुपये दे रहे हैं। आज एक एक्सरे की जो फिल्म होती है उसकी कॉस्ट पैंतालीस से पचास रुपये होती है। फिर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है, आपके स्टाफ है, आपके इक्विपमेंट्स हैं, तो ये सब चीज़ें वायबिलिटी नहीं आती, इसलिए लोग चिरंजीवी से।
तो आपका कहने का मतलब है कि जन सरकार को इसकी जो रेट है उसको बढ़ा देनी चाहिए, जिससे कि आप लोग प्राइवेट हॉस्पिटल भी इसकी।
सरकार ये चाह रही है कि दाल का रेट एक ढाबे में भी वही हो और एक फाइव स्टार होटल में भी वही हो। डिफरेंट हॉस्पिटल के डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनके डिफरेंट खर्चे हैं। सरकार की तरफ से किसी भी तरीके का कोई इंसेंटिव किसी भी हॉस्पिटल को नहीं दिया जाता। इसके बावजूद सरकार अगर रेट बढ़ाती है तो डेफिनेटली द इम्प्रूवमेंट होगा क्वालिटी ऑफ सर्विसेज के अंदर।